एक साधर, कहते हैं मेरी कर्शनाई है। कि मैं एक इमानदारी के पक्समें रहने वाला साधर हूँ, पर गूफ लेने वालों के मुझे काली करना पड़ता है। अने इन लोगों के पीछ रहते हुए इमानदारी और निरोज खाव का निरोभाsl देखो पेड़ी पास भी है कि जदि आपकी मन में बैदा जो ख्याद को और सच्चमुच जो इमानदानी का सर्फोर है जो आपकर अप्रमात्मा के इमानदानी का सर्फोर को देने यह समझ देना जब जगस्त और अवस्त का उच्चरा है और सरवत्र अवस्ति अमाया काज़नी का दति है तो जदि सची इमानदानी कास करना हो तो को तेखो प्रिश्र परपन्द से बढ़ाग़ करके तो करें साठ 아athi अच्छा आप आई जो आउकना नामा कर चाहें आपको मादर कुणा की बुरुखी भी कर दो है। मुझाबी कर वाज़ दो है। सत्यनारायन की तता दुजापाद भी कर दो है। उसरा उप्रवाद। आपना ना वो उसमे की बुड़ी में माने कर दो है। वो छत्रिय जो है, वो जो भार कार करता है। तो प्रजा का अपारत करते हुए लिए छत्रिय को भी बोड़ी सी विवाण स्विकार कर दी है। वैशे के लिए तो स्पास दूप से लाज़ों में लिखा है। कि सत्यारते तो माणी के। अब जोना बूज़र किसी को दिखारामत कि दिखने में बाहर करीता है। नहीं को रोपी के लिए भी बचने देगा। और वो बदा करता है। अब रहा कर दिखाने के लिए और एक जहां से बिखने हैं वहार करते। तो बदा करते हैं। अच्छारी सिक्र का जो करव होते हैं काम होता है। तो सच्ची इमानदार को रोगे है। तो गरोज़र में जदि आपको आपको रखो तो ऐसे देमारों के पीच में अज़र नहीं पीच है। और जब बैते हैं तो गरोज़र में देमानी से जदि रुगया कमारे हैं तो इसको देखकर आप लचाईए गारें। ज़र इनके घ्रत जादा आता है तो हमारे भर में भी जादा आए। जदि लाज़र रखेंगे तो आपको बहुत बुट होगे। और तदी इमानारी में आने के लिए। इस सबसे बड़े सुखी लोगी पाके रह जाएं। और सादा कमरा कमरें। और खरति पर सुझाएं। लेकिन हम तो इमानारी में ही अपना करण कर्यान बाते हैं। तो आप अपने को सुख्ट कर दी हैं। जुक्रे सादघ हैं उनके पीछ में कि वहें तुम लोग तो चाबो सुख करो, हम तुम्हारे अंदर कुशने हैं, तुम्हारे शिकारच नहीं करते हैं, तुम्हारे आमदरें में कोई मादा निकाल करते हैं। हम अपने हाँ पूर्ठी करना चाहते हैं और आप सब दो बेरे उपर रिवा करके क्रपा करके मुझे ऐसी सांती में रहने दुझे क्योंकि मुझे इसी मैं हाँ पुष्टी दन की दुझे हम अपने एक दिर पर को जानके हैं इसके पढ़ले हमें उनके सब्सक्राइब में हैं एक दन पुष्टक पदेश के मुझे मंत्रे अपनी मोटर बेक उसल्मान को लेकर आए और बोले कि हम परवार जो जहां से पाकिस्तान चला गया है उसकी जमिन तुब इनके नाम से जिक्रव यह हुटे समगने है तुम्होंने कहा ये इसकी बाद निकिस्तान उनसे बभाहा कर दिया और अराज्यार के जाज दिया जब निकला जो कोई समगने है तो सबस्क्राइब में रिपोर्ट कर दिया अब ऐसे मुझे मंज़री आए जिन्दकी बाद उसकी उन्दकी में उने भी लेकिन वो उन्नीस ग्रास बोट खाता था गोड़ा अपना पेश्रिया साया के बड़ता था अपने आज से रसोई मुझे खाता था और उसे दिकलाता था और सादा कपड़ा रिता था अपने नर्के से बाहर दिने जादा था चूठा अपना नगी देखता था और भारा उसका पचीश-चपीश बड़त सो भी जाए चापाद बज़री मुझे होई तो उन्तीस से चापाद का अंगोर्व देख साथ है सन्यासी होने पर भी कोण सोग और सादा उनका इमानदारी से बिता है जो इमानदारी से जीवन बतिक करना चाहे उसको थोड़ी तपस्या का इमन अपनाना आवश्चे कर तुम रहना चाहे और अपने नुक्त्रों के का भोशना बताए कि तुम नो प्रेमार हो, तुम अइसाना उनको समझें और नको कहें, बन्की अपनी इवस्था रदाखें कि हमारा आपने लिए इमानदार इंस सब लोगों को अनुकूल कर लेना चाहिए, और अनुकूल नहोसके हैं तो नमत करके छोड़ जाएंगें, जब इमानदारी से प्रेम हैं तो इमाने छोड़ झाल झाल